Hello everyone, welcome to educational hix. तो यार आज के इस वीडियो में हम लोग class 8 के history टेक्स्ट बुक का chapter 2 From Trade To Territory का हम आपको एक introduction देंगे। बेसिकली जो class 8 की history है, अगर इसकी बात की जाए तो यहाँ पे ये पूरी मॉडर्न इंडियन history है, जहां पे हम 1707 की बाद की जो कहानियां होगी उसके बारे में पढ़ेंगे। अब because ये मॉडर्न इंडियन history है, इसमें हम भारत के आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में पढ़ेंगे, तो यहां पे आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी as compare to seven, as compare to seventh and sixth class. Sixth class की जो history है वो एंशिएंट history है, सेवेंथ क्लास की history मेडाइवल history है, लेकिन एट्थ क्लास की history जो है वो मॉडर्न इंडियन history का पार्ट है। और मॉडर्न इंडियन history से हम लोग थोड़ा बहुत ऑलरेडी परिचित होते हैं, तो इस वजह से इस चैप्टर को समझने में आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर इस चैप्टर की From Trade To Territory के introduction की बात की जाए तो यहां पे इस पूरे चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे कि जो ब्रिटिशर्स थे, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जैसे इंडिया में व्यापार करने आए थे, धीरे-धीरे उनको टेरिटरी मिल जाती है। टेरिटरी मतलब धीरे-धीरे उनको जमीन मिल जाएगी और उस टेरिटरी पे, उस लैंड पे उनका रूल स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सब कैसे होता है, इस पूरे चैप्टर में हम इसी चीज को डिस्कस करेंगे।
हाय एवरीवन, आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिस एप्लीकेशन का यूज करके आप अपने किसी भी डाउट को ऑन द स्पॉट पूछ सकते हो। इस एप्लीकेशन का नाम है Filo App। आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाउनलोड लिंक दे रखी है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो, कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपको अपना फोन नंबर एंटर करना है। फोन नंबर एंटर करके आप कंटिन्यू करोगे। कंटिन्यू करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगी। जैसे ही आप ओटीपी को एंटर करते हो, आपका होम पेज ओपन होकर आ जाएगा फिलो एप्लीकेशन का। यहां पर आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपने डाउट की पिक्चर ले सकते हो या आप अपने डाउट को यहां से आप पिक्चर्स ले सकते हो या डायरेक्टली आप टाइप भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको यह जानना हुआ कि what is cell, then type करके आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दो। आपको सेलेक्ट करना है कौन से सब्जेक्ट का ये डाउट है। जैसे ये बायोलॉजी का है, बायोलॉजी में कौन से सब्जेक्ट का है, सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन का है। फिर इसके बाद आपकी कॉल चली जाएगी एक्सपर्ट के पास। आप एक्सपर्ट से 30 minutes daily free of cost बातें कर सकते हो। जैसे गेट कनेक्टेड टू इंस्ट्रक्टर पर मैंने क्लिक किया, ये कॉल जाने लगी। अभी कॉल जाएगी, कॉल जाएगी एंड 91 सेकेंड, 90 सेकेंड का टाइम लेगा और ये कॉल कनेक्ट।
देखा आपने कि कैसे हमने डायरेक्टली अपने टीचर को कॉल कर लिया और अपने डाउट्स को भी हम वहां पर टीचर से बात करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिल जाएंगे मैथमेटिक्स के और भी बाकी सब्जेक्ट्स के मिल जाएंगे, तो आप यहाँ से और क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कर सकते हो। डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जाके डाउनलोड करो और मजा करो।
हम डिस्कस क्या करेंगे, हम देखेंगे कि जो ब्रिटिशर्स थे, जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो आई तो हिंदुस्तान में व्यापार करने के लिए, लेकिन धीरे-धीरे जो उनका व्यापार करने का काम था वो चेंज हो जाता है और वो इंडिया पे रूल करना स्टार्ट कर देती हैं। सो ये किस तरीके से होता है, how did this happen, it is the subject matter of this chapter. ये कैसे हुआ, ऐसे कौन से डेवलपमेंट हुआ कि जिसकी वजह से एक ट्रेड करने वाली, व्यापार करने वाली कंपनी इंडिया में पॉलिटिकल पावर को एक्वायर कर लेती है। तो इसके लिए टेरिटरी को एक्वायर करने के लिए देखिए शुरुआत उन्होंने किससे की, शुरुआत उन्होंने व्यापार से की, लेकिन धीरे-धीरे वो इंडिया पे रूल करना शुरू कर दिए। हम सभी लोगों को पता है कि जो अंग्रेज थे उन्होंने हमारे प-, हमारे ऊपर 200 साल तक शासन किया, लेकिन जो अंग्रेज थे वो वास्तव में इंडिया आए क्यों थे, वो आए थे इंडिया में व्यापार करने के लिए। तो व्यापार करने से टेरिटरी को एक्वायर करने तक की कहानी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो अगर introduction की बात की जाए तो थोड़ा बहुत तो मैंने आपको बता दिया कि वो व्यापार करने आए थे, किस तरीके से वो यहां पे रूल करने लगते हैं, इसी की कहानी हम पढ़ेंगे। तो किस तरीके से ये चीजें होती हैं अगर उसकी बात किया जाए तो यहां पे जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, थी वो कुछ चीजों का सहारा लेती है। मतलब व्यापार से रूल करने के बीच में जो व्यापार से रूल करने का जो उनका प्रोसेस था, इसमें वो कुछ चीजों का सहारा लेती हैं, जिसमें पहली थी लड़ाइयां। अगर बात की जाए वॉर्स की तो हम इस चैप्टर में देखेंगे कि जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो कुछ लड़ाइयों को लड़ती है, जैसे बैटल ऑफ प्लासी 1757 में और बैटल ऑफ बक्सर 1764 में वो लड़ते हैं। बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर में East India Company, English East India Company ये बंगाल के नवाब्स के खिलाफ लड़ाई लड़ती है और बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर का रिजल्ट ये होता है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में पॉलिटिकल पावर मिल जाती है। मतलब बंगाल हमारे इंडिया का एक ऐसा पहला प्रोविंस था जो ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में चला गया। तो सबसे पहले अगर कहीं पे ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल स्टार्ट होता है तो वो क्या था? वो बंगाल था। कौन सी दो लड़ाइयां थी? बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर। अब इस प्लासी और बक्सर में क्या हुआ था इन डिटेल में हम लोग आगे आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही वो एंग्लो मैसूर वॉर होता है और एंग्लो मराठा वॉर होता है। एंग्लो मतलब क्या? एंग्लो मतलब होता है अंग्रेज। तो एक तो हमने देखा कि वो बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर लड़ते हैं। बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर की लड़ाई होती है जिससे उनको बंगाल में पॉलिटिकल पावर मिल जाती है। इसके साथ साथ वो और भी लड़ाइयां करते हैं अपने कंपनी के रूल को एक्सपेंड करने के लिए। जैसे वो मैसूर, जहां पे हैदर अली एंड टीपू सुल्तान का रूल चलता था, जहां पे हैदर अली और टीपू सुल्तान का शासन चलता था, वहां पे वो लड़ाइयां लड़ते हैं जो कहलाई जाती है एंग्लो मैसूर वॉर के नाम से ये लड़ाई जानी जाती है। So total four Anglo Mysore war होता है, मतलब अंग्रेजों और मैसूर के जो रूलर्स थे उनके बीच में टोटल चार लड़ाइयां लड़ी जाती हैं और उन चार लड़ाइयों का रिजल्ट यह होता है कि मैसूर भी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ जाता है। उसके बाद वो मराठास के साथ जो महाराष्ट्र में थे उनके साथ लड़ाइयां लड़ते हैं, जिसको कहते हैं Anglo Maratha war. So Anglo Mysore war, Anglo Maratha war के थ्रू उनको क्या होता है कि उनको मैसूर में पॉलिटिकल पावर मिल जाती है और महाराष्ट्र में पॉलिटिकल पावर मिल जाती है। तो एक चीज जिसका उन्होंने टेरिटरी को एक्वायर करने के लिए सहारा लिया वो क्या थी? वो थी लड़ाइयां। इसके बाद जो दूसरा सहारा लिया वो थी कुछ पॉलिसीज। तो कुछ पॉलिसीज को भी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी में लेके आती है और उस पॉलिसीज का पर्पस था कि ईस्ट इंडिया कंपनी या कंपनी के रूल को इंडिया में एक्सपेंड किया जाए। तो एक पॉलिसी थी सब्सिडरी अलियांस ट्रिटी, इसको इंडिया में लेके आते हैं लॉर्ड वेलेस्ली। एक्चुअली वेलेस्ली ने इसको इंडिया में लेके नहीं आया था, इंडिया में लेके आने वाले थे डुप्लेक्स, जो कि फ्रेंच गवर्नर जनरल थे। सो सब्सिडरी अलियांस में क्या होता था कि अगर कोई इंडियन स्टेट, अगर कोई भारत का राजा सब्सिडरी अलियांस ट्रिटी ब्रिटिश के साथ साइन कर लेता था तो वो जो इंडियन राजा होता था उसका रूल खत्म हो जाता था और वो इंडिया राजा जो इंडिया का राजा था उसको अब ईस्ट इंडिया कंपनी कंट्रोल करने लगती है। तो एक तो हमने देखा कि वॉर के थ्रू वो अपने रूल को एक्सपेंड करते हैं, फिर पहली पॉलिसी को डिस्कस किया जो थी सब्सिडरी अलियांस ट्रिटी, इसके थ्रू भी उनका रूल एक्सपेंड करता है। दूसरी पॉलिसी थी policy of paramountcy. Policy of paramountcy में क्या हुआ कि जो ब्रिटिश थी, पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटसी ने क्या किया कि ब्रिटिशर्स को इंडिया में सुप्रीम पॉलिटिकल पावर के जैसे इंस्टैब्लिश कर दिया। मतलब पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटसी ये कहती है कि इंडिया में जो सबसे ज्यादा शक्तिशाली है वो कौन है, वो है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। ये थी पॉलिसी ऑफ पैरामाउंटसी जिसको लेके आए थे लॉर्ड हेस्टिंग्स।
इसके बाद वो लेके आते हैं doctrine of lapse. Doctrine of lapse क्या था? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में पहली चीज तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेके आया कौन? इसको लेके आते हैं डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी, जो इंडिया में गवर्नर जनरल थे। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में क्या था कि पहले के टाइम पे जो राजा महाराजा होते थे, अगर उनकी अपनी खुद की कोई संतान नहीं होती थी तो वो जिन बच्चों को गोद लिए रहते थे वो उस राजा के मरने के बाद उस, उस स्टेट के, उस स्टेट के शासक बन जाते थे। लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इस चीज को रोक देता है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या कहता है कि अगर किसी इंडियन राजा की अपनी खुद की कोई संतान नहीं है तो उस राजा के मरने के बाद उसका गोद लिया हुआ जो बच्चा होगा वो उस, उस स्टेट का राजा नहीं बनेगा। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से भी इनका जो रूल था वो एक्सपेंड करता है, जैसा कि हम लोग वीडियो में देखेंगे कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के थ्रू वो सतारा, संबलपुर और झांसी को अपने राज्य में या अपनी अंतर्गत उसको जोड़ते हैं। सो हमने पॉलिसीज को भी डिस्कस कर लिया, वॉर्स को भी डिस्कस कर लिया। इसके अलावा भी कुछ चीजें थी जिसके थ्रू वो अपने रूल को एक्सपेंड करते हैं, जैसे वो इंडिया में एक नए एडमिनिस्ट्रेशन को सेटअप करते हैं। एक नए एडमिनिस्ट्रेशन को सेटअप करने का मतलब था कि जो पुराना एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था इंडिया में उसको खत्म कर दिया जाता है और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए अब एक नए एडमिनिस्ट्रेशन की स्थापना करते हैं। इसके साथ-साथ एक नए एडमिनिस्ट्रेशन की स्थापना करने के साथ-साथ ईस्ट इंडिया कंपनी जब इंडिया में पॉलिटिकल पावर को एक्वायर कर लेती है तो वो अपनी खुद की आर्मी भी रखने लगती है, जिसको कहते हैं कंपनीज आर्मी। सो, अगर ईस्ट इंडिया, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका रूल किस तरीके से एक्सपेंड करता है, तो उसमें तीन चार चीजें थी, हमने आपको बता दिया। और इन्हीं तीन चार चीजों का सहारा करके, सहारा लेके वो ईस्ट इंडिया कंपनी जो इंडिया में आई थी व्यापार करने के लिए, वो धीरे-धीरे उसको टेरिटरी मिलती है और इंडिया में वो अपनी पॉलिटिकल पावर, अपनी राजनैतिक शक्ति को स्थापित कर लेती हैं। तो ये एक जनरल introduction मैंने आपको इस चैप्टर का दे दिया है। अब क्या कैसे होता है, कैसे होता है, इन डिटेल में हम इसको आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। तो तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ educational hix के साथ। यहां पे आपको एट्थ, नाइन्थ, टेंथ सभी क्लास के वीडियोस रेगुलरली प्रोवाइड किए जाएंगे। चलते हैं फ्रेंड्स, जल्द मिलेंगे इसके एक दूसरे पार्ट के साथ जहां पे हम चैप्टर की स्टार्ट करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय बाय।